नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पाँच स्टॉक्स के बारे में ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। ये कंपनियाँ ज़बरदस्त घोषणाएँ कर चुकी हैं। रिकॉर्ड डेट इन कंपनियों की वन इस टू वन का bonus, one is to two का split, दो सौ सात रुपये का dividend, one is to five का split and one is to ten का split के लिए 22 अक्टूबर से लेकर 26 अक्टूबर के बीच हैं। जी हाँ दोस्तों, 22 अक्टूबर से लेकर 26 अक्टूबर के बीच हैं, यानी कि बहुत ही नज़दीक हैं। आप लोगों को पता है शेयर मार्केट में कंपनियां अपने शेयर होल्डर को BONUS देती हैं, DIVIDEND देती हैं, SPLIT देती हैं, लेकिन क्या खाली यही चीज़ें चेक करके इन्वेस्ट कर देना चाहिए कंपनियों में? बिल्कुल भी नहीं। पहले कंपनी की कंप्लीट एनालिसिस करनी चाहिए, उसी के बाद कोई डिसीजन लेना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले जो कंपनी है, इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन पाँच सौ पचानवे करोड़ रुपए का है। अगर इस कंपनी का आरओसी देखें तो आठ प्रतिशत का और रिटर्न ऑन इक्विटी साढ़े तीन प्रतिशत के करीब है। कंपनी की dividend yield zero point six three percentage की है। अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखी जाए कंपनी की तो चार सौ तेरह प्रतिशत की और सेल्स ग्रोथ five point six one percentage की है। डेट कंपनी के अंदर तीन सौ पंद्रह करोड़ रुपए का और कंपनी के अंदर अच्छा खासा काम चल रहा है। कंपनी की परफॉर्मेंस भी अच्छी है। सेल्स ग्रोथ के बारे में अगर कंपनी के बताऊं आप लोगों को तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ अगर आप लोग देखेंगे 2020 में तीन सौ बासठ करोड़, 2021 में 426 करोड़ की। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 2020 में 38 करोड़ का और 2021 में 62 करोड़ रुपीस का, यानी कि हर साल कंपनी का सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो इस कंपनी के अंदर FII ने भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है और अभी जस्ट DII की सितंबर के क्वार्टर में इस शेयर के अंदर एंट्री हुई है। प्रमोटर के पास 32 परसेंटेज से ज़्यादा की शेयर होल्डिंग, FII के पास 2.66 और DII के पास देख लीजिए अभी लेटेस्ट क्वार्टर में एंट्री हुई है सितंबर के क्वार्टर में 0.96 और पब्लिक के पास 63 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। कंपनी का नाम है विश्वराज शुगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अब इस जैसे इसके नाम से ही पता लग रहा है शुगर इंडस्ट्री में ये कंपनी काम करती है। इस कंपनी के रिटर्न्स की बात करूं तो एक सौ बासठ प्रतिशत के रिटर्न पिछले एक साल के दौरान ये कंपनी अपने शेयर होल्डर के लिए दे चुकी है। कंपनी ने SPLIT की घोषणा पहले से ही कर रखी थी, हम लोगों ने आप लोगों को भी बताया था। अब कंपनी ने रिकॉर्ड डेट्स की बता दी है। कंपनी की रिकॉर्ड डेट है 22 अक्टूबर के दिन, तो एटलीस्ट आप लोगों को कब ये शेयर ले लेना चाहिए वो भी आप लोगों को बताऊंगा। एक्स डेट है 21 अक्टूबर, तो शेयर आप लोगों को 20 अक्टूबर या उससे पहले ले लेना चाहिए, तभी जाके आप लोग इस कंपनी के SPLIT के लिए क्या होंगे, एलिजिबल होंगे। अब कितना SPLIT मिलेगा ये देख लीजिए। कंपनी की दस रुपये की फेस वैल्यू को पाँच दो, दो रुपये की फेस वैल्यू में कन्वर्ट किया जा रहा है, यानी कि एक शेयर के बदले आप लोगों को मिल जाएंगे पाँच शेयर। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास सौ शेयर हैं तो आपको पाँच सौ शेयर फ्री में मिल जाएंगे। अगर आपके पास हज़ार शेयर हैं तो आपकी ये हज़ार शेयर पाँच हज़ार शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। लेकिन बाय कब करने होंगे, बीस अक्टूबर या उससे पहले। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए दूसरी कंपनी के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा। कंपनी का अगर आप लोग प्राइस परफॉर्मेंस देखेंगे तो एक साल के दौरान 330 प्रतिशत के कंपनी ने रिटर्न्स दिए हैं, तीन साल के दौरान 217 प्रतिशत के रिटर्न्स। कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे तो हर साल कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है। 2020 में 3000 करोड़ रुपए से ऊपर और 2021 में 4000 करोड़ रुपए से ऊपर का कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करें तो नेट प्रॉफिट तो कंपनी का 2021 में एकदम आसमान छू रहा है। यहाँ पे देख लीजिए 2020 में एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट था, जो कि लगभग तीन गुना से भी ज़्यादा यहाँ पे हो चुका है 624 करोड़ रुपए का 2021 में। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन देख लीजिए यहाँ पे चार हज़ार सात सौ छियासी करोड़ रुपए का है और इस कंपनी का dividend यील्ड भी अच्छा खासा है 1.36 परसेंटेज का और दस रुपये की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है। R O C thirty seven percentage, return on equity thirty seven percentage का, डेट कंपनी के अंदर आठ सौ छियानवे करोड़ रुपए और फ्री कैश फ्लो नौ सौ उनतीस करोड़ रुपए का है। कंपनी के अंदर प्रॉफिट ग्रोथ देख लीजिए पाँच सौ तेईस प्रतिशत की और सेल्स ग्रोथ 42 परसेंटेज की है। कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, हर साल कंपनी के आंकड़ों में सुधार आ रहा है। कंपनी का नाम है Godavari power and Ispat limited. जी हाँ दोस्तों, कंपनी आयरन ओर की माइनिंग करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है आयरन ओर पैलेट्स की और साथ ही साथ जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी करती है। Godavari power and Ispat limited company ने दो दो धमाके किए हैं। उससे पहले रिटर्न्स बताऊंगा। Over the long time company ने एक हज़ार ग्यारह प्रतिशत के रिटर्न्स जनरेट किए हैं। कंपनी दो दो घोषणाएं कर चुकी है, BONUS और SPLIT। जी हाँ दोस्तों, पहले इस कंपनी के अंदर अगर किसी शेयर होल्डर के पास एक शेयर है तो उसको एक शेयर SPLIT में मिल, मिल जाएगा, तो टोटल दो शेयर हो जाएंगे। और अब देखेंगे वन इस टू वन का BONUS मिलेगा। उसके बाद जिस, जिस शेयर होल्डर के पास दो शेयर होंगे उसको दो फ्री में मिल जाएंगे, तो टोटल कितने हो जाएंगे, चार शेयर। तो सोच लीजिए जिस भी शेयर होल्डर के पास एक शेयर था वो चार शेयर में कन्वर्ट हो गया है। मैं तो कहूँगा Wipro से भी बड़ा यहाँ पे BONUS मिल रहा है। इस दोनों के लिए SPLIT और BONUS दोनों के लिए रिकॉर्ड डेट रखी गई है सत्ताईस तारीख की, तो एक्स डेट है यहाँ पे 26 अक्टूबर के दिन, और आप लोगों को 25 अक्टूबर या उससे पहले इस शेयर को ले लेना है, तभी जाके आप लोग को SPLIT और BONUS मिलेगा। 25 अक्टूबर के दिन अगर हॉलीडे होता है तो उससे एक दिन पहले यानी कि 24 तारीख को, और इसी तरह से एटलीस्ट एक्स डेट से एक दिन पहले आप लोगों को शेयर को बाय कर लेना चाहिए और रिकॉर्ड डेट से दो दिन पहले एटलीस्ट बाय कर लेना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, तो ये तो रही दूसरी कंपनी। थर्ड स्टॉक के बारे में इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। इस कंपनी ने एक साल के दौरान एक सौ निन्यानवे प्रतिशत के रिटर्न्स जनरेट किए हैं, तीन साल के दौरान एक सौ बाईस प्रतिशत के रिटर्न्स। अगर कंपनी का रेवेन्यू देखा जाए तो यहाँ पे थोड़ा सा डाउनफॉल देखने के लिए मिल रहा है क्योंकि छोटी कंपनी है। कंपनी 2021 में कंपनी का रेवेन्यू एक हज़ार छः सौ इकतीस करोड़ रुपए का रहा, लेकिन कंपनी का नेट प्रॉफिट आप देखेंगे जो कि पहले नेगेटिव में था 2020 में, कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है अच्छा खासा इंक्रीज हुआ 280 करोड़ रुपए का, और कंपनी ने एकदम एक छलांग लगा दी है। कंपनी का यहाँ पे हम लोग मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो दो हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ रुपए का, R O C forty two percentage, return on equity thirty seven percentage का। कंपनी की फेस वैल्यू है दस रुपये की और प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो आंखें आप लोगों की खुली की खुली रह जाएंगी, तैंतालीस हज़ार पाँच सौ एक प्रतिशत की है। Sales growth fifty seven percentage, company के आंकड़े ज़बरदस्त हैं। प्रमोटर के पास सेवेंटी फाइव परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। कंपनी का नाम है I N E O S स्टायरो Styrolution India limited. जी हाँ दोस्तों, नेम में थोड़ा सा यहाँ पे स्पेलिंग देख लीजिए, आप लोग यहाँ पे नोट कर सकते हैं। अब ये कंपनी करती क्या है, A B S, San and polystyrene, इनकी मैन्युफैक्चरिंग करती है ये कंपनी। मान लीजिए कि केमिकल सेक्टर से रिलेटेड है कंपनी। कंपनी ने ज़बरदस्त यहाँ पे DIVIDEND की घोषणा कर दी है, एक सौ बयानवे रुपये का DIVIDEND. जी हाँ दोस्तों, एक सौ बयानवे रुपये का DIVIDEND कंपनी दे रही है। बाईस अक्टूबर के दिन एक्स डेट है, तो आप लोगों को इक्कीस अक्टूबर या उससे पहले इस शेयर को ले लेना है, तब जाके ही आप लोगों को बेनिफिट मिल पाएगा इस शेयर का। और कई कस्टमर्स को यहाँ पे कई व्यूअर्स ने कंप्लेन भी की थी कि हम लोगों को नहीं मिल पाता है, तो आप लोग क्या कीजिए, दो तीन दिन पहले इसको बाय कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, जैसे बाईस को है तो सेफ हैंड रहने के लिए बीस अक्टूबर या उससे पहले आप लोग बाय कर लीजिए, तो सेफ हैंड आप लोग रहेंगे। एक सौ बयानवे रुपये का DIVIDEND कोई छोटा मोटा DIVIDEND नहीं होता है। अगली कंपनी है Infosys लिमिटेड। इस कंपनी के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं। अभी लेटेस्ट कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हैं, उसमें कंपनी ने धमाका किया है और कंपनी ने ओवर the long run अपने शेयर होल्डर को BONUS DIVIDEND SPLIT देती आई है। चौदह हज़ार छः सौ अट्ठासी प्रतिशत के रिटर्न ये कंपनी दे चुकी है। और ये जो शेयर है ना, इसकी ये इस वैल्यू के ऊपर मत जाइए, ये कम से कम एक लाख रुपए का ये शेयर है। अगर कंपनी ने BONUS और SPLIT नहीं दिया होता तो एक लाख रुपए से ऊपर का होता। कंपनी ने पंद्रह रुपये का DIVIDEND डिक्लेयर कर रखा है, जिसकी एक्स डेट है छब्बीस अक्टूबर के दिन। तो आप लोगों को पच्चीस अक्टूबर या उससे पहले शेयर को ले लेना है, तब जाके आप लोगों को पंद्रह रुपये का ये DIVIDEND मिलेगा। तो अगर आप लोग यहाँ पे एक सौ बयानवे रुपये का DIVIDEND, जो कि पहले वाली कंपनी मैंने आप लोगों को बताई दे रही है, और पंद्रह रुपये का DIVIDEND, इन दोनों को इंक्लूड कर देते हैं तो दो सौ सत्रह रुपये का DIVIDEND जो है आसानी से आप लोगों को मिल जाता है। चलिए नेक्स्ट कंपनी के बारे में बताना चाहूँगा। इस कंपनी ने पिछले एक साल के दौरान सात सौ छियासठ प्रतिशत का रिटर्न जनरेट किया है और कंपनी के वॉल्यूम में देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट Delivery उठाई जाती है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कंपनी के अंदर या तो अपर सर्किट लगते हैं या Lower circuit लगते हैं। तो कंपनी में मुझे लगता है कि बहुत कुछ चीज़ें हैं जो कि हम लोगों को पता नहीं है। रेवेन्यू भी देखेंगे पिछले तीन साल से लगातार यहाँ पे गिरावट हो रही है और नेट प्रॉफिट कंपनी का मात्र एक करोड़ रुपए का है, छोटी सी ये कंपनी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी अगर आप लोग देखेंगे तो मैक्सिमम जो शेयर हैं वो पब्लिक के पास हैं, प्रमोटर के पास नामात्र के शेयर हैं। कंपनी का नाम है प्रिज्म ग्लोबल वेंचर लिमिटेड। एक सौ दो रुपये के करीब का ये शेयर है। एक साल के दौरान सात सौ चौंतीस प्रतिशत के रिटर्न्स जनरेट कर चुकी है कंपनी और स्टॉक SPLIT इसने दिया था वन इस टू टेन का, यानी कि एक शेयर पे आप लोगों को दस शेयर बन जाएंगे या सौ शेयर हैं तो वो दस हज़ार शेयर आप लोगों के हो जाएंगे। तो इसके लिए रिकॉर्ड डेट रखी गई है 22 अक्टूबर के दिन, यानी कि 21 अक्टूबर या उससे पहले आप लोगों को इस शेयर को लेना होगा, तभी जाके आप लोगों को यहाँ पे बेनिफिट मिल पाएगा। लेकिन मेरा ये मानना है कि काफ़ी रिस्की ये शेयर है, छोटी कंपनी है, इसके आंकड़े भी मैंने आप लोगों को दिखाए। प्रमोटर के पास देख लीजिए मात्र 1.40 परसेंटेज की यहाँ पे शेयर होल्डिंग है। हो सकता है कि ये छोटा मोटा पैसा आप लोगों को बना के दे, लेकिन पैसे फंसाने वाली बात भी यहाँ पे हो सकती है, बाकी आप लोगों के ऊपर है। तो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि कैसा लगा आज का ये वीडियो, कैसी लगी इन्फॉर्मेशन। आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।